समन संग क्या है इसका उदेश्य क्या है ये सब के मन में आप सब के मन में होगा कि ये क्या है निज फास कर जो फस्ताइम जुड़े हैं तो भाईयो समन संग जो है ये कह सकते हैं कि जुड़ने जोड़ने का प्रोग्रांम है फस्ताइम आप ये सोच सकते हो लेकिन समन संग हमारा भोत पुराना पुर्खु का दिया वह संग है हम उसी को रिवाईव कर रहे हैं उसी को याद कर रहे हैं इसकी जरूरत क्यों पड़ी ये संग है क्या और इसकी क्या जरूरत पड़ी तो जहां तक संग की बात हो तो हमारा उर्खों का है पुराना दिया है उसी को है इसकी जरूरत क्यों पड़ी इसके पिछे बहुत जो है क कावी जूरूर्ट पढ़ी हैव हम कहां जा रहे हैं कि सब हम अपने आप से भी पूछ सकते हैं कि हमें इकठा होने की इंपोर्टेंस है सब को पता है आप से किसी बच्चे को बाहर जाते हैं परेंट्स कहते हैं बार जा रहे हो इकठे रहना बच्चे होंगे तो कई उगली पकड़े रखो भई एक दूसरे की कहीं गुमना हो जाएं तो यह संग के जो साथ-साथ फैदे हैं इस तरह के संग में रहने से ही एक टाकत बनती है ताकत मिलती है हमें तो यह संग की जो प्रेकल्पना है जो यहा आरा जो संग है लगातार बढ़ रहा है इसकी यह कि यह किसी के मन में कि यह क्या नया संग्ठन नई पार्टी है या तो लोग ना जल्दी सबस्क्राइब जब बताओगे उनकी संकाएं हैं उनके रहते हो थोड़ा सा इससे आनाकानी भी करने उनको बताया जाता है कि एक बार जूड़ो तो भी उनको एकस्पियेंस अनुबहु ऐसा है कि बहुत सारे संग्जनार हैं अपना कुछ करते हैं अपना उलू सिदा करते हैं और आम जंता का कुछ बला होता नहीं है तो इन संग्जाओं को हमें दूर करना चाहिए और वो दूर जब होगा जब उनको थोड़ा हम कोसिस करें कि एक बार जुड़के देखो जैसे तैसे करके जो भी आप और फार जाय कर रहे एं और इससे जानने का कांसी डहसे कि पिछले 24 सालों में अजाद ही हो गया तो हमारी होगा है हमारी हालत क्या है हम Welcome to दिया था सिवधान के नुसार क्या अब तक क्या काम हो है और जो अब क्या हो रहा है और क्या हुआ है और क्या हमने क्षोया क्या पाया अगर इस पे जाएं तो सिंपल सी बात है हमें अगर अगर देशिका भी मान लें, इसकी सिविधान की उसमें जो जो बाते हैं, जिन्याए है, बराबरी की बात है, भाईचारे की बात है, सर्विस डीगनिटी की बात है, इजतमान outlined की बात है, और आम आदमी के अधिकारों की बात तो क्या उस संकल्पना के अनुसार क्या हम हम आप यह उसके अनुसार के फार रहे हैं articulate अधिक Mia नीर्मान की जो बात थी कि यह रहा है उस पे आगधर ध्यान दे तो हमें पता चलेगा कि हम खास करे हम लिए ढरेम के नाम पर किया रास्त्र कोई देष के बाउंडरी से रास्त्र निता है रास्त्र बनता है रहां कि दूश्य के प्रते कितनी संपंता वह Arkansas में कितनी जागरती है क्या प्यार से हैं आज भी जाते के नाम पे तो क्या उसका कुछ भी देश्य पूरा निवा है स्मिधान का जो हमारे मापुर्सों ने आजादी के दिवानों ने जो जिसके लिए इतनी कुर्बानिया करी तो उनकी जो सोच थी क्या उस इसाब से बढ़ रहा है नहीं बढ़ रहा उसका कारण क्या है अगर हम कारण जाने तो कोई भी संक्षन या पार्टी जितने सारी आज तक हुई है उनका जो उनके पदादी कारी है कह सकते हैं तो उनको उदिश्य कभी भी यह रहा नहीं है कि हम अपने जनता को वीदा पीपल के लिए काम करें हमें बताते हैं कि जब भ संग्ठन है वह सारे के सारे बात तो करते हैं लेकिन उन में सम्में दोगलापन है उनका कई टारगेट या उद्देश से कुछ और तरह के संग्ठन करते हां हमारे आज कि हालत क्या है और वह तब चल रहा है कि कम से क्वतने संग्ठन आज की देट में उसमें चार लाग संग्ठन जो है वो बिलकुल यक्टिव है सिस्क्टिय। यूं कए कि वह साल में दो, तिन, चार, दस प्रोग्राम जुरूर करते हैं हमारे से हमारे पास आते हैं आज हम भाबासाब का प्रिनुई मानदीवस मना रहे हैं आज हम जैनती मना रह buffalo जैन ती साथ जो भी ऐसे से कारीय करम के नाम पे हमारे से पैसे लेके जाते हैं और उसके बाद मंच माईक के इसाब से किसी को नेता को किसी को बुला लेते हैं ऐसा भी होता है कि कुछ पैसे भी दे जाते हैं अगर सरकारी तंतर से कोई मंत्री आए तो वो पैसे लेगे और उसके बाद फ्री उससे कोई बिल्डिंग भी बना लेता है कोई होस्टल बना लिए कोई भावन बना लिए लेकिन वह भावन बनाना भी क्या है कि एक आपसी लडाई का बंटवारे का ही एक साधन बनता जा रहा है वहाँ पे कोई समीती बनी या सभा बनी उसमें अगली बार कोई आएगा अपद के चक्कर में अपना फायदा सब के मन में एहम एंकार होता है उस चकर में फिर बंट जाते हैं वह वहीं उसी संग्तन या जो सभा बनाते हैं उसी में आपसी लडाई इतनी खिंचातान चल यह जगह जगह एग्जामपल देखे जा रहे हैं कि जिनको कुछ टाइम हो गया वहां पर आप सी मत्वेद इतने हो गये कि वहीं लड़ाई हो जाती है और जो हमारी बिल्डिंगे हैं जो कहने को है रहे है कि हम बना रहे हैं पैसा लगा यह कि हमारे बच्चों का सब कुछ लोक्रिया जा रही है प्राइट आजरा है नहीं इतना महेंगा हो रहा है स्कूल को प्राइवेट बढ़ावा दिया रहा है सरकार काम सासन तंतर जो है सासरी व्यवस्ता है और उसके अलावा हमारे चोटे चोटे जो अधिकार आप जिनता के उनका हणनल हो रहा है सामने किसे बोलने तक दिया नहीं जा रहा है हत्या बलातकार की घटना रोज आती है कोई आवाज नहीं उठाता किसी पार्टी आपने मतलब के लिए चुक्ण हो रहते हैं जब उन्हें लगता है कि अपॉलना है हमें फायदा तब बोलता है को गठना होगी तो सारे पॉलिटिकल यज़संचन उसका फायदा उठाने के चक्र में वा जाते हैं और उसी साफ से काम करते हैं वो उसको रोकने या क्यों हुआ इसके कोई नहीं बात करता कि यह सब उन्हें इसे में सारी उपाइद है यह वाली विचारदारा है जिसको हम पुरानी बाहसा मैं कहते हैं मनु सिम्रेती की बाहसा है जिसमें सब आपस में बंटे रहे यही देश से उसका था और वही आज चल रहा है हम लोगों को भर्मित है बर्म में डालते हुए हम उसी व्यास्ता उसी सिदानतों को पालन करते जा रहे हैं आपस में लड़ते हैं छोटी-छोटी बातों पे तो इसी लिए इसको यह सोता गया कि इसक तो इसका इलाज है आप तक क्या हुआ है सब कुछ हमने प्रियास कर ले इतने संक्तन भी बने हैं और सारे कहते कि हम बाबा साब का मिशन दुरा हो पूरा करेंगे महापूर्सों को की जो सोस थी उसको आगे बढ़ाएंगे लेकिन हो रहा सब कुछ उल्टा है रिवर्स हो कुछ तो इसके पिछे कारण जब जाना थो हमारे बहुत सारे सीनियर साथ ही जो कपी टाइम से ये सब काम कर भी तो उन्हें लगा कि ये तो बात कुछ हो नहीं ही रिया उनके समझ आया कि जब तक हम इकठे नहीं होंगे ना इतने कुछ नहीं होगा इतने इसे चलता किसक्ट करने की कोशिच की गई और वह सब आये भी लेकिन वह उनके मन में तो मैं क्या हूंगा जब भी जब हम इकठ बिघैंगे मैं पर्धान कोन होगा सप्रांट्थे मिनों लिया उनके उनके कट्ण पाने पाने कि ऑंके जो बात कर रहे हो उपड़ के बाहना ना लेकिन मन में ऐसी बातें बिठा रखी है कि वो कोई त्यार नहीं हुआ किसीने सब एक बार आए बाकि कोई बात नहीं करें हम इकठे हो जाए तो अब हमें लगा कि हम तो इन सारे नेतावर संक्टनों के जो हैं इनके चक्कर में इनके व्यक्तिवाद और स्वार्थ और प्रतिष्टा के चक्कर में हमारे जारे आम जन्ता तो ये सोचा गया कि हम इकठे होंगे हम अपने अधिकार हम बचाएंगे अपने आप बचाएंगे वीदा पीपल अपने आप बचाएगा और उसके लिए पुरानी व्यवस्ता को याद किया, जो हमारे पुर्खों की है, जो हमारे बाप दादाओं से हजारों साल पहले कह सकते हैं, तब से चली थी, और जब हम उस व्यवस्ता के तहद हम इकठे रहते थे, और बड़े खुश रहते थे, सब कुछ बराबर, बराबर यह संबन संग जो है जिसको उना ौट्धा से भी पहले का संग है हमारा क्योंकि उसके बाद विश्ण से ही सजा मिली थी इससे हम कह सकते हैं कि संग हमारा पहले जित था बुद्धा ने पहले इतने और बर्मा, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, सारे नेपाल ये सब महाबारत में थे और बिल्कुल सारे सारे सिरफ उस व्यवस्ता ओधम की बात करें तो धम में रहते लोग नियमा नुसार चलते थे उस हिसाब से सारा कुछ था और वो हमारा दिरे-दिरे जैसे जैसे हम शौते गए, वैसे वैसे हमारा जाता रहा, और चार-पांच सालों फिछ ली सालों में तो हम बिल्कुल ही अलग हो चुके थे हो हो गये थे समय समय पर हमारे कोशिश की गई जब अलग होना शुरूआ तो हमारे मापूर्श आगे आए उसके बाद सारा जिसको जिनको हम हमारे सामने भक्ति अंदुलन पेस कर रहे हैं यह सब वो सारे हमारे करंटी कारे गुरू थे सारे सारे रविदास जी ले लो कबीर संत कबीर जी लो यह नाम देव लो जितने संत हुए हमारे जिनको इन्होंने संत मुने सारे सारे क्रांती कारी थे और जो तरह काफी जमाने की कोसिस कर रही थी गैर ब्राबरी और जो है इस वियुस्ता को नहीं खुब उस टाइम कोशिस की और लेकिन बाद में ऐसे चलता रहा और हमारे चार-five सालों में हालत जो है बहुत जादा खराब होगी हम बिल्कुल हमारे सारे हदिकार शिक्षा का और सब देरे देरे जो है ना छिने गए या हम्म इस ऐसे बना दिया गए कि मानशिक्त तोर पे हम गुलाम कह सकते हैं इस तरह से होने लगे उसके बाद हमारे मापूर्स जो तिवा फुले और गाड़गे जी और बहुत सारे आगे चलते आए जिनोंने हमें समझाने की कोशिश की समाज को जगाने की कोशिश की बाद में बाबा स बढ़ाते विए उन्होंने अपना सारा गा सारा जीवन लगाया और हमें सविधान में सारे के सारे अधिकार फिर दिये वापिस दिये लेकिन उसके बाद क्या हुआ हमारे जितने हमारा जो डूटी थी हमने वो नहीं करी जो आज फिप्टीज या रिटार्मेंट पे है वो उन लोगों के खास कर वो सोच सकते हैं कि उन्होंने पछले 50 सालों में हमने क्या क्या? उन्होंने क्या किया? हमें जोड़े रखने के लिए क्या किया या बाब साब ने जो चाहा उस की तरह में क्या ध्यान दिया क्यों नी दिया नहीं दिया तो क्या किया जाना। कि यह सब अगर सोचा जाए तो यह हमें करने के लिए जितने हमारे हमारा अपना जो है मन्थन है तो हमें बहुत आगे आना चाहिए खासकर फिप्टीज और सिक्टीज के और युवाओं को जो युवा है उन्हें हमें प्रोपर गाइड करें कि हमने जो गलती कर दी या हमारे से जो गलतियां हुई जिसके कारण हमारे हक अदिकार सारे वापिस जा रहे है आए भी नहीं थे पूरे से और कि आ अप सी जो त्यारी है कि हमें वापिस उसी उसी चालत में पहुंछाने की जो जिन कि जो चार है और उसमें हम सब भी कह सकते हैं रिस्पोंसिबल है तो वो सब को देखते हुए हमें यह सब जितने ध्यान में यह सब रखते हुए जो जो व्यवस्ता को ठीक करने के लिए हमारे जो जिम्मेवार रहे हैं तो हमें उस पे काम करते हुए संग में आना चाहिए संग की जो संकल्पना है उसके लिए हमें लोगों को आवान करना चाहिए दिन रात लगाना चाहिए हमारे अब साथी सारे लगव काखी हैं लगे में है सारे और यह समन संग बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है अपकी आवाज बंद होगे प्रियार सर दुबारा दुबारा आघे है यह दिनों दिन जो जूम मीटिंग है पहले कोशिस की गई फीजिकल मीटिंग के लिए लेकिन फीजिकल मीटिंग का जो है करोना के का नहीं हो पाया तो इसको जूम पे शुरू किया गया और जूम मीटिंग जो है फीजिकल से भी ज्यादा हमारी कह सकते हैं सक्सेस्पुल रही है बढ़ कि इसमें कोई समय या पैसा बिलकुल ही नहीं लग रहा है सब अपने घर बैठे अपने मीटिंग कर सकते हैं तो इस तरह से हमार कि चुमियोन कते करेंं के पैसे अपने हैं इसको और जो इसके अन्यों को मानते हुए आगे बढ़ रहे हैं और इसके जो थोड़ा एक्टिव काम करना चाहते हुँ उसको प्रवक्ता आता है इस एक ही परमोसन हैं और जो इस कंशेप्ट को समझ जाता है वोıld स्पोआक पर आगे कैसे बढ़ना हैं हमारे चोटे चोटे नियम है भी बनाएं कि संग में कोई सब समान है कोई छोटा बड़ा नहीं है सब का बराबर के अधिकार हैं मंच माई परतिस्टा का कोई या बोल बाला नहीं है सब एक साथ बैठते हैं या तो सभी कुर्शियों पर बैठेंगे या सभी नीचे बैठेंगे कोई अलग कुछ नहीं है किसी के लिए अलग से कोई कुर्शी नहीं लगाई जाती सभी के बरा करते भी नहीं है बिलकुल कम से कम पैसे में हम अपनी मीटिंग करते हैं पारा किया कोई हमारे भावन है वो सब देखते हैं वहाई कठे होते हैं अपना खाना खुद लेके आते हैं सारे वहाई इकठा करके खाना खाते हैं जो इकठा हुआ खाना वो संका खाना हो जाता है किस अगर कोई आदमी कार लेके जा रहा है वो पैसे खर्च करके उसके चार साथ ही हो रहा है उनको पैसे बिलकुल 100% कंपल्सरी है उसको देने अधरवाई तो कल को फिर दुबारा बात करेगा तो तो अपना एक दिखाएगा कि मेरा खर्चा हुआ है मिन को बदलना है आमने स्वाभीमानी बनना है अपना खर्चा खुद ही वेहन करना है मन में जब ऐसा रहेंगा तो हम अपने आपको इस डंक से कर लेंगे हम किसी का कुछ खाएंगी नी मनमें हम कहते हैं कि इतने बड़ने हमारे जा रहे तो हमें पहले इन रिकार करना है तो हमें उनको पोस्टन हो बंद करना पड़ेगा तो इसलिए हमने इसको clear एक नियम रखा हुआ है कि कोई किसी संग्तनिया पार्टी को पैसे नहीं देंगे पैसे जब देंगे जब वो इकटे होके आएंगे तो हो सकता है कि जब वो मजबूरी में भी इकटा होके आएंगे अदर्वाइज उनके जो भी सद्दस्य हैं उनको ह समझाते हैं पैसा देना बंद करो और संग में आओ और आदमियों की हमारी हमारी मजबूती होगी मैजोर्टी होगी संग में आएंगे तो हमारे काम अपने आप होने सुरू हो जाएंगे संग में सकती है संगे सकती है यह हमारा पुराना हो है हमारे मापूर्शों का कि जब जब जुडेंगे तब तब जीतेंगे जहां जा जुडेंगे तब हम जीत जाएंगे जीतने के हमारे जीत है जैसे दो अपरैल को हम जीते थे हम अपने खुद नेता हुने तो उसका बाइकार्ट किया था हमारे संग्ठनों ने बाइकार्ट किया था लेकिन जनता आम जन किसानों का 32 संग्ठन थे सबने संग बनाया एक साल तक संगर्ष किया बिलकुल श्यांतिपुर्ण तरीके से तो काम्याब हुए तो इन एक्जम्पल्स को देखते भी हमें समझ लेना चाहिए कि संग में ताकत है छोटे-चोटी बाते और बहुत है जो को प्रें बच्पन शिखाती जाती स्का निगेजू जीत Casey जीत के रहेंगी रहेंगे अ आप सबी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़ानी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भीजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने Facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे यह link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इ departure लेने की या पर्मिसल लेने की बिलग्गल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पुझी आपकी है धन्यवाद संगम सरेनं गच्छामी संगम सरनं गच्छामी तूठियं पी बुद्धं सरनं дав। भूथियं पी बुद्धं सनं गच्छामी तूतियं पी धम्मं अर्सेनु गच्छामू तूतियं पी धम्मं सर्नं गच्छामू तूतियं पी संगों सर्नं गच्छामू तूतियं पी संगं सर्नं गच्छामू ततियं पी बुद्धम सरंगच्छामी ततियं पी बुद्धम सरंगच्छामी सादू, सादू